हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल लटा की लाइब्रेरी आज मैं आपके साथ बहुती सुन्दर, बहुती आसाम जैन्ड स्वेटर का पैटन सियर करने जारी हूँ अब हम अपना पैटन बनाना स्टार्ड करते हैं, तो देखिए फ्रंट साइड से पैटन की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो बनाने से पहले देखिए, सबसे पहले हमने अपने प्रोजक्ट के हिसाब से फंदे डाल लेने हैं, फिर कोई सा भी बॉर्डर बनाके कंप्लेट का लेन यह पहला फंदा उतार लेना है और एक फंदा सीधा बुन लेना है अब देखें इन दो फंदों को छोड़ने के बाद हमारा पैटर्न बनना स्टार्ड होगा छे फंदे उल्टे बुन लेंगे एक दो तीन चार पांच और छे यह छे फंदे हमने उल्टे बुन दिये धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे बुनेंगे एक डो तीन और चार तो देखें छे फंदे उल्टे आगए चार फंदे सीधे आगए यही प्रोसिस हमें आगे रिपीट करना है छे फंदे उल्टे बुन लेंगे और चार फंदे सीधे बुनेंगे एक डो तीन चार पांच और चे यह छे फंदे उल्टे आगए दागा पीछे करेंगे चार फंदे सीधे एक डो तीन और चार यह चार फंदे सीधे सेम फ्रोसिस रिपीट करते जाएंगे फ्रंट साइट से अपनी फ़स्ट रो कमप्लीट कर लेंगे यह देखिए फ्रंट साइट से अमारी पैटन की फ़स्ट रो कमप्लीट हो गई अब देखिए बैक साइट से से किंड रो अब से किंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइट से हमने से किंड रो को उल्टा बुनते हुए कमप्लीट करना है पूरे पैटन में हमने बैक साइट से यही प्रोसिस रिपीट करना है देखे बैक साइड से हमारी सेकिंड रो कम्प्लेट हो गई आप देखे फ्रंट साइड से थर्ड रो अब थर्ड रो को हमने फर्स रो की तरो बुनते हुए कम्प्लेट करना है दागा अपनी साइड करेंगे छै फंदे उल्टे बुन लेंगे दागा पीछे करेंगे चार फंदे सीधे बुन लेंगे सेम प्रोसिस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से थर्ड रो कम्प्लेट कर लेंगे ये देखे ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कम्प्लेट हो गई अब देखे बैक साइड से फोर्ट रो फोर्ट रो को हमने सेखिंड रो की तरह उड़ा बुनते होए कम्प्लेट कर लेना है ये देखे बैक साइड से हमारी फोर्ट रो कम्प्लेट हो गई आप देखे फ्रंट साइड से फिप्तरो अब फिप्तरो को हम फोर्ट रो की तरह बुनते होए कम्प्लेट करेंगे आप देखे फ्रंट साइड से हमारी फिप्तरो कम्प्लेट होए ये फिप्तरो को हम फोर्ट रो की तरह बुनते होए कि तरह बुनते होए कि तरह बुनते हैं फिप्तरो को हमने फस्ट रो की तरह बुनते होए कम्प्लेट किया बैक साइड से देखे शिक्स रो को हम सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते होए कम्प्लेट करेंगे ये देखे बैक साइड से हमारी सिक्स रो कम्प्लेट हो गई आप देखे फ्रन्ट साइड से से शिक्स रो अब सेवंत रो में देखे पहला फंदा उतार लेंगे नेश्ट फंदा सीधा बुनेंगे अब देखे नेश्ट हम 6 फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, ये छे फंदे सीधे बुन दिये, छे फंदे सीधे बुनने के बाद दिखे, चार फंदों में हमारा पैटर्न आएगा, जो ये चार फंदे सीधे दिखाए दे रहे हैं, इनमें हमारा पैटर्न आएगा, तो इन दो फंदों को आगे करेंग और देखें ऐसे बींच में जो दिखाइए तॉरण इनल्यव करेंगे और देखें एक फंदा बनानानी के बाद इस फंदे को इस आध म। नीडिल नेदिल में डालेंगे धाया अपनी करेंगे अब देखें यए फंदे में इस आध बनाया है और पहला फंद है इन सेम प्रोसिस रिपीट करना है, दो फंदों को आगे करेंगे, ऐसे दिखे, इस पेश दिखाई दे रहा है, यहाँ पर हमने सलाइड डालनी है, एक फंदा, बना लेना है, इस फंदे को हम ऐसे लेप नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, और दिखे, एक एक्स्ट्रा फंदा और पहला फंदा, इन दोनों को एक साथ भून लेंगे, और उल्टा भूनेंगे, फिर नेच्ट फंदा भी चार, पांच, और 6, छे फOoh सीधे 6 फन्दे सीधे बुर्ने के बाद देखिए चार फंदाओं में हम पैटर्न डालेंगे 2 फंदे आगे करेंगे बीच में देखिये जो इसपेस दिखाई देरा यहाँ पर हम सलाइड डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे धागा अपनी side करेंगे अब देखे जो extra फंद है पहला फंद है इन दोनों को एक साथ बुनेंगे दो का एक करेंगे फिर देखे एक फंदा ओल्टा बुनेंगे अब देखे नेस्ट हमने same process repeat करना है दो फंदों को आगे करेंगे और देखे जो space दिखाए दे रहा है यहां प का एक किया फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे तो देखे एक चार फंदों में हमारा pattern आ गया धागा पीछे करेंगे 6 फंदे सीधे same process repeat करते जाएंगे और front side से अपनी save अंत्रों complete करेंगे यह देखे यह front side से हमारी 7 त्रों complete हो गई अब देखे back side से 8 त्रों अब 8 त्रों को हमने second row की त्रों उल्टा बुनते हुए complete कर लेना है यह देखे back side से हमारी 8 त्रों complete हो गई आप देखे front side से 9 त्रों अब 9 त्रों में देखे पहला फंदा उतार लेंगे next फंदा सीधा बुन लेंगे आप देखे next हमने 2 त्रों 4 एक 5 पांच फंदे सीधे बुन लेने तो देखे एक दो तीन चार और पांच यह पांच फंदे सीधे बुने पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखे next हमने 2 फंदों में पैटर्न डालने है दोनों फंदों को आगे करेंगे और इस पेस में ऐसे सलाई डालेंगे एक फंदा बना लेंगे और इस फंदे को left नेडर में शिफ्ट करेंगे दागा अपनी side, extra फंदा और पहला फंदा इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे ये दो का एक किया फिर देखे नेस्ट फंदा भी हमने उल्टा ही गुन लेना है फिर धागा पीछे करेंगे अब देखे यहां सेंटर में दो फंदे सीधे आ जाएंगे एक और दो ये दो फंदे सीधे अब देखे नेस्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है एक और दो दो फंदे आगे करेंगे इस पेस में देखें ऐसे सलाई डालेंगे एक फंदा बना लेंगे एक फंदा बनाया इसको लेफ नीडिल में सिफ्ट करेंगे धागा आगे करेंगे आप देखें जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया है और पहला फंदा है इन दोनों को एक साथ बुनें और उल्टा बुनेंगे, यह दो का एक हो गया, और नेस्ट फंदा भी हमने उल्टा बुनें, धागा पीछे करेंगे, आप देखें यहाँ पे सेंटर में हमने यहाँ चार फंदे सीधे बुनें, जो हमारे छे फंदे थे उनमें से हमने चार फंदे सीधे बुनें, एक, दो, तीन चार चार फंदे सीधे चार फंदे सीधे आ गए अब देखें नेस्ट अमने दो फंदों में पैटर्न डालना है दोनों फंदों को आगे करेंगे इस पेस में हम ऐसे सलाई डालेंगे एक फंदा बनाएंगे इस फंदे को left needle में डालेंगे, धागा अपनी side, अब देखे एक extra फंदा और पहले नंबर का फंदा, ऐसे एक साथ बनेंगे और एक फंदा बना लेंगे, nest फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, धागा पीछे ही रहेगा, nest दो फंदों में pattern आएग दोनों को एक साथ बनेंगे, एक फंदा बनाएंगे, nest फंदा उल्टा बनेंगे, धागा पीछे, 4 फंदे सीधे आ जाएंगे, फिर देखे नेस्ट आमने दो फंदों में pattern डालना है, दोनों फंदों को आगे करेंगे, एंसे space में slide डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, left needle मे डालेंगे धागा अपनी साइड ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे दो का एक एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे आ जाएंगे ऐसे अब नेस्ट हमने देखिए लास्ट के तीन फंदे सीधे बुन लेने हैं ये देखिए एक फ्रंट साइड से हमारी नाइंत रो कमप्लीट हो गई अब देखिए बैक साइड से टैन रो अब टैन रो को हमने सेकिंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कमप्लीट कर लेना है ये देखिए एक साइड से हमारी टैन रो कमप्लीट हो गई अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवन रो अब इलेवन रो में देखिए पहला फंदा उतारा नेस्ट फंदा सीधा बुनेंगे आप देखिए यह हमारे पैटरन वाले फंदे आ जाते हैं तो देखिए एक, दो, तीन और चार चार फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार यह चार फंदे सीधे बुन लेने हैं कि next हमने दो फंदों में pattern डालना है, तोनों फंदों को आगे करेंगे और ऐसे space में slide डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे, इस फंदे को left needle में डालेंगे, धागा अपनी side करेंगे, और 2 का 1 कर लेंगे, इस दो का 1 किया, फिर एक फंदा उल्टा भुन लेंगे, धागा पीछे करेंगे अब देखिये next हम 4 फंदी सीधे बुण लेंगे एक दो तीनтора के चार फंदे सीधे बुणने के बाद देखिए हमने दो फंदों में pattern डालना है तो डो नो पंदों को ऐसे आगे करेंगे और इस पेस में देखें ऐसे सलाई डालेंगे एक फंदा बना लेंगे एक फंदा बनाने के बाद देखे इस फंदे को ऐसे लेफ निडिन में डालेंगे धागा अपनी साइड करेंगे और ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे दो का एक या धागा अपनी ही साइड रखेंगे और नेस्ट फंदा भी हमने उ दोनों फंदों को आगे करेंगे और ऐसे स्वेस में डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे इस फंदे को ऐसे लैप्ट नीडिल में डालेंगे धागा अपनी साइट करेंगे और दीखेए 2 फंदे 1 साथ भुनेंगे, एक एक एक्ष्ट्रा फंदा और एक पहले नंबर का, इस तरीके से, फिर नेश्ट फंदा भी हमने उल्टा भुन लेना है, धागा पीछे करेंगे 4 फंदे सीधे, 1, 2, 3, 4, 4 फंदे सीधे भुनने के बाद दीखेए, नेश्ट अमने दो फंदों में pattern डालना है तो देखे इन दोनों फंदों को आगे करेंगे और देखे जो space दिखाए दे रहा है इसमें हम ऐसे slide डालेंगे एक फंदा बना लेंगे एक फंदा बनाने के बाद इसको left needle में डालेंगे धागा अपनी side करेंगे दो फंदे एक साथ बुनेंगे फि धागा अपनी साइट, एक्स्ट्रा फंदा और पहले नमबर का फंदा, इन दोनों फंदों को एक साथ बुनना है और उल्टा बुनना है, फिर नेस्ट फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे, अब देखें नेस्ट फंदे हमने सीधे बुन लेने हैं, ये चार फंदे सी सीधे बुने पैटरन के, और लास्ट वाले दो फंदे भी सीधे आ जाएगे, ये देखें ये फ्रन्ट साइट से हमारी इलेवन त्रों कमप्लेट हो गई, अब देखें बैक साइट से ट्रों, ट्रों को हम सेकिंड रों के तरह उल्टा बुनते हुए कमप्लेट कर लेंगे ये देखें ये बैक साइट से हमारी ट्रों कमप्लेट हो गई, अब देखें फ्रन्ट साइट से थर्टिन डों, अब थर्टिन डों में देखें पहला फंदा उतार लेंगे, नेच्ट फंदा हमने सीधा बुन लेने, अब इन दो फंदों को छोड़ने के बाद देखें, हमारे पैटंड वाले फंदे इस्टार वो जाते हैं, तो देखिए यहां पर हमने तीन फंदे सीधे बुनने एक दो तीन फंदे सीधे बुनेंगे तीन फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए दो फंदों में पैटर्न आ जाएगे दोनों फंदों को आगे करेंगे और ऐसे इस पेस में हमने ऐसे सराई डारनी है और एक फंदा ब तो एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा, दोनों फंदों को एक साथ बुलना है और उल्टा बुलना है, तो देखिए दो का एक कर लेंगे, इस तरीके से, फिर एक फंदा उल्टा बुलनेंगे, धागा पीछे करेंगे, आप देखिए यहां पे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे, ये छे फंदे हमने सीधे बुन दिए, छे फंदे सीधे बुनने के बाद देखे, नेशन हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है, तो देखे, ये दोनों फंदों को आगे करेंगे, और देखे, जो इस पेस दिखाए देरा, यहां पर ह हमने ऐसे सलाइड डालनी है, एक फंदा बना लेना है, और इस फंदे को ऐसे लेफ निडिल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा, एक साथ बुन लेना है, दो का एक कर लेना, नेश्ट फंदा उल्टा बुन फिर धागा पीछे करेंगे, और देखें, नेश्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालने है, दोनों फंदों को ऐसे आगे करेंगे, और देखें, इस पेस में हमने ऐसे सलाइड डालनी है, एक फंदा बना लेना है, एक फंदा बनाएंगे, इसको लेफ निडिल में डालें ऐसे फिर धागा अपनी side करेंगे और देखें 2 फंदे एक सात भुनेंगे एक्स्ट्रा फंदा और पैले नमबर का फंदा एक सात भुन लेना है और उल्टा भुनें फिर एक फंदा उल्टा भुनेंगे धागा पीछे 6 फंदे सीधे आ जाएंगे एक दो तीन चार पांच और छे, छे फंदे सीधे, छे फंदे सीधे बुनने के बाद दिखिए, नेश्ट हमने दो फंदों में पैटरन डालना है, दोनों फंदों को आगे करेंगे, और दिखे जो खाली जगा दिखाई दे रहे, यहां पर हमने ऐसे सलाई डालनी है, एक फंदा बना लेना है, और इसको लेफ नेडिल में डालना है, धागा अपनी साइड करना है, एक्स्ट्रा फंदा, और पहले नमबर का फंदा, एक साथ बुनेंगे, और उल्टा बुनेंगे, नेश्ट फंदा भी हमने उल्टा बुनना है, धागा पीछे करेंगे, और दिखे नेश्ट्रा हमने दो फंदों में पैटरन डालना है तो दोनों फंदों को आगे करेंगे और दिखे जो ये खाली जगा दिखाई देरी यहां पर हमने ऐसे सलाइड डालनी है एक फंदा बनाना है इसको लैप निडिल में डालना है धागा अपनी साइड एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा इन दोनों को एक साथ बुनेंगे और नेश्ट फंदा भी हमने उल्टा बुन देन धागा पीछे अब लास्ट के फंदे सीधे आ जाएंगे तो देखे ए फ्रांट साइड से हमारी थर्टिन डो कंप्लेट हो गई अब देखे बैक साइड से फोर्टिन डो फोर्टिन डो को हमने सेकिंड डो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लेट कर लेना है यह देखे ए रोंग साइड से हमारी 16 डो कंप्लेट हो गई अब देखे फ्रांट साइड से 17 डो अब 17 डो में हमारा पैटर रिपीट एंड सिप्ट होगा तो देखे यहां पे रिपीट और सिप्ट की एक रो पहला फंदा उतार लेंगे अब नेस्ट हमने एक फंदा सीधा भुन लेना है, एक फंदा सीधा भुनेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, ये एक फंदा हमने उल्टा भुनना है, धागा पीछे करेंगे, और देखे नेस्ट हम पैटन के चार फंदे सीधे भुनेंग अब देखे ये वाला पैटन हमारा इन चार फंदों में सिफ्ट हो जाएगा तो देखे इन चार फंदों को हम सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार ये चार फंदे हमने सीधे बुन देने हैं धागा अपनी साइट करेंगे और छे फंदे उल्टे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे, छे फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे आजाएंगे एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे धागा अपनी साइड, छे फंदे उल्टे आजाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, छे फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे, सीधे आ जाएंगे, धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, और पांच, पांच फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएंगे, ये लास्ट के हमने दो फंदे सीधे बुंदे, ये देखे ये फ्रेंट साइट से हमारी 17 डो कमप्लेट हो गई, 17 डो में हमारा पैटरन रिपीट एंड सीधे फंदे थे, इसके उपर देखे ये 6 उल्टे फंदों का पैटरन सिफ्ट हो गया, और जो 6 उल्टे फंदे थे तो देखे इसके उपर ये 4 सीधे फंदों का पैटरन सिफ्ट हो गया, इस तरीके से हम अपने पैटरन को रिपीट एंड सिफ्ट करते जाएंगे, और बन आया हो तो किरपया लाइक करें सियर करें कमेंट करें और आप हमारे चैनल भी नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना न भूलें थैंक्यू